गुद मॉर्निंग वेलकम लान नीव व्लॉग हैं teres orth 270 मैं व्लॉग में तो अभी फिलाल हूं अपने रूम में फिलाल शेक रहं हूं hit aya heta रहा हूं heaậ sr सनो फॉल नापको लाइफ सनो फॉल दिखा देता हूँ सनो फॉल में ऐसा है ना मतलब की बार-बार लाइट जा रही है और मुझे पावर बैंक वगएरा सब कुछ चार्जिंग में रखना पड़ रहा है और मेरे पीछे यहां पर है चिडिया वग्यारा कबूतर वग्यारा बैठे है विकॉज यहां पर उपर सिमेंट की दिवारे फिलाल काफी बर्फ रही है और काफी टेंपरेचर बहुत थंटा है मतलब और रोड मतलब थोड़ी गाड़िया चल रही है शायद चाहम तक अगर पर बर्फ रहे तो रोड बन भी हो सकते हैं और लाइट तो जाएगी लाइट जाने का तो पूरे जानसी से क्योंकि बर्फ में अक्सर हमेशा यहां पर लाइट जाती है और यहां से परे तक एकदम मुलब बर्फी बर्फ पढ़ रही है पूरा उपर से लेकर नीचे तक मुलब सब जगा पैक है पैक तो फिलाल चलते हैं अंदर या चुकारूम के अंदर फिलाल हीटर जला लेते हैं थोड़ा सा हीटर से एक लेते हैं इसलिए जिसने भी ऐसे सनोफार में घुमना है तो अपने शूज अच्छे वाले लेजिए अभी चलते हैं परे ऐसी बाहर घुमने तो मैं आपको दिखाता हूं नजारे भी दिखाऊंगा और बर्फ भी दिखाऊंगा तो भी बाहर जाने के तियार और एक जाएकर डाल द जाएकर जाएकर देजाएकर में तो धुमने के जाएकराइकर वज़ें तो आजाएकर देजा। अभी जा रहे हूं ऐसे ही खुमने अभी बर्फ पढ़ तो रही है लेकिन अभी पढ़ रही है थोड़ी कम पढ़ रही है मतलब पत्ली पत्ली पढ़ रही है शायद आपको कैमरा भी दिख रही है नहीं होगी देखिए मेरे बाल पर बाल पर बर्फ है तो अभी इसी तरह आगे को जाते रहेंगे मैं आपको दिखाता हूं यहां पर रोड में सब जगा इसी तरह है पीछे तक स्बस्टन आपको कर दो कर दो हुआ है किसा लग रहा है शापको पाच अच्छ लग रहा है अधना निए अधनापना फेस इसके अंदर और अपना फेस्ट इंग पर्फ में कैसा है मैंने इस देखा था एक मिल्ब डिल्स में देखा यहां बैद किए इस तरह प्रीजा दाल रहे हैं अब मैं डालता हूं है अब मैं डालता है आप मुछ अब आधान डाव गया एक जाकर थोड़ा सा दिख्रा होगा मेरा चेहरा नूस दिख्रा है जादा नहीं दिख्रा गूच निकी नोस तक दिख्रा है विख पड़े और रात को भी वर्फ दी हुई है और सुबह तक शायद इयाँ बहुत जदा अधे लगने वाली है अभी देरा होने वाला है जाल अभी चलते हम तो घर को जुटो में बर्फ ही गुश चुकी है और अभी चलते हैं अभी हो चुकान देरा फिर में और सारा चार भी घर की तरफ और रात पर ऐसे ही अगर बर्फ पढ़ती रहें सुबह तक बहुतादा हो जाएगी तब और घर में पार पार लाइट जा दिया है अगाँ आए कि अ अ पर तो अभी पहुंच चुके हम घर अभी जाके तंदूर सेखते हैं और ठंडा हो गया है तंदूर में आगे नहीं जलिया अभी लगए यहां पर हमारे पास कुख पीछे कुख तो इस टाइम मुझे सारी का पैना आ रही है एक बेल्ट जिसके कारण मेरी जो रीड घड़ी है वो सीधी रहेगी विकाज इससे यह होता है कि हमारी हम बैंड बैठे होते हैं उससे हमारी रीड घड़ी सीधी रहती है मुझे और जिल्मा महाराााँ अब या चुका ऑपने रूम में फिर अभी करूंगा रेस्ट पिर इसके बाद डिनर करूंगा उसके बाद अब दो बाद सो जाएंगे फिर बुछ उटोंगा फिर आप से गड़ मॉर्निंग् तो अभी जा चुकी है लाइट चुली लाइट रात से ही नहीं है विकाज बाहर पढ़ रही है स्नो तो दिखाया था कि आज दिन बर स्नो है लब रात को भी थी दो बुजे से थी वर्प और अभी भी लगी है तो फिल हाल मैं भी अपने रूम में हूँ तो अभी चलते बाहर फिर दिखाता हूँ आपको बाहर तो फिल हाल बाहर है बहुत जिना और वर्प चुकी है बहुत सारी शाम तक इसी तरफ बढ़ पढ़ती रही तो मुझे लगता है दो फूट भी पढ़ जाएगी तो यहां सब जगह से वाइट वाइट हो चुका है पूरा एरिया मतलब काफी बढ़ चुकी है लगवर एक फूट तो पढ़ी चुकी है और अभी भी लगी है अभी फिलाल दोड़ी पत्ली लगी है यहां उपर से बर्फ गीर कर नीचे ही कठा हो चुकी है करता हूं अभी बर्फ के साथ हुड़ी तो फिलाल अभी लगी है वर्फ काफी तेज और हवा भी चली है वर्फ के साथ होड़ी तो फिलाल चलते अभी परे दिखाता हूं आपको करता हूं करता हूं तो अभी जा रहे हैं घर को और वर्फ इस टाइम इस डारेक्शन में आ रही है कि हवा इदर को चली है कभी इदर को जा रही है कभी इदर को आ रही है कभी सीधी पर रही है तो यह हवा के हिसाब से है तो फिलाल अभी चलते हम अपने घर को अभी पहुंच चुके है घर और बस आज के लिए इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए चैनल पर नहीं होता सब्सक्राइब कीजिए मैं मिलता आप